Unacademy.
चलिए स्टार्ट करते हैं सवाल नंबर एक से। तो पहला सवाल आपके स्क्रीन पे है, केदारनाथ मंदिर आप कहां देखते हो? तो ये जो आपका केदारनाथ मंदिर है ये आपको उत्तराखंड में दिखाई देता है। कहां पे? उत्तराखंड में दिखाई देता है। अगर इसके बारे में विस्तार से जाने तो यह आपका उत्तराखंड राज्य के रुद्रप्रयाग जिले में दिखाई देता है और यह हिंदुओं का प्रसिद्ध मंदिर माना जाता है। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगला सवाल आपके स्क्रीन पे है, बद्रीनाथ मंदिर आप कहां पर देखते हो? ये जो आपका बद्रीनाथ मंदिर है ये भी आप उत्तराखंड में ही देखते हो। कहां पे? इसे भी आप उत्तराखंड में ही देखते हो। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले महत्वपूर्ण सवाल की बात करते हैं। अगला सवाल है, वैष्णो देवी मंदिर आप कहां पर देखते हो? तो इसका नाम आप सभी ने सुना होगा। ये जो आपका वैष्णो देवी मंदिर है इसे आप जम्मू कश्मीर में देखते हैं। कहां पर? जम्मू कश्मीर में देखते हैं और बड़ा ही सुंदर मंदिर है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको कुछ और बताना चाहता हूं। एक एक मंदिर कई कई स्थान पर मिलते हैं, तो उसको लेकर आप कंफ्यूज मत होइएगा। जो आपको दिया जा रहा है वो एकदम परफेक्ट है। ठीक है, चलिए स्वर्ण मंदिर के बारे में बातचीत कर लिया जाए तो आपका स्वर्ण मंदिर कहाँ पे है इसके विषय में आप सब जानते होंगे। आपका जो स्वर्ण मंदिर है ये आप पंजाब में देखते हैं। कहाँ पे? अमृतसर में। ठीक है, तो इसको लेकर भी आप गलती ना करें, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, खाटू श्याम जी का मंदिर कहां पर देखते हैं? बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा और आपने बताना है कि खाटू श्याम जी का मंदिर आप कहां पर देखते हैं। तो खाटू श्याम जी का मंदिर आप राजस्थान में देखते हैं। ठीक है भाई, बड़ा इंपॉर्टेंट है, राजस्थान में देखते हैं और बड़ी दूर दूर से श्रद्धालु यहां पर भगवान श्याम के दर्शन करने के लिए आते हैं। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये स्वामी नारायण अक्षरधाम मंदिर आप कहां पर देखते हो? स्वामी नारायण अक्षरधाम मंदिर के बारे में बात करेंगे तो इसे आप नई दिल्ली में देखते हो। कहां पे देखते हो? नई दिल्ली में आप इसे देखते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, आप अमरनाथ गुफा कहां पर देखते हैं? बड़ा इंपॉर्टेंट है, अमरनाथ गुफा जो है वो आप कहां पर देखते हो? तो इसे भी आप कहां पर देखेंगे? जम्मू कश्मीर में देखेंगे। अच्छा, वीडियो में हम लोग आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। दिलवाड़ा मंदिर आपको कहां दिखाई देगा? बड़ा इंपॉर्टेंट है, दिलवाड़ा मंदिर के बारे में बातचीत करेंगे तो दिलवाड़ा मंदिर आपको राजस्थान में दिखाई देगा। एक सवाल आपने बताना है, राजस्थान में कितने जिले हैं? राजस्थान में जिलों की संख्या वर्तमान में कितनी है? कौन बताएगा? चलिए, तो राजस्थान में वर्तमान में जिलों की संख्या 33 है। अगर आपको नहीं आता है तो आप इसे भी नोट करते चलें। ठीक है, इंपॉर्टेंट रहेगा, याद कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ेंगे, आपको बताना है आप मीनाक्षी मंदिर कहां पर देखते हो। ट्राई करिए, अगर आपको आता है तो कमेंट बॉक्स में आप ट्राई कर सकते हैं। तो ये जो आपका मीनाक्षी मंदिर है ये आपको तमिलनाडु में दिखाई पड़ता है और तमिलनाडु में भारत में सर्वाधिक मंदिर हैं। ठीक है भाई, भारत में अगर सबसे अधिक मंदिर आप कहीं पर देखते हैं तो ये आप तमिलनाडु में ही देखते हैं। ठीक है, चलिए प्रेम मंदिर आपको कहां पर दिखाई पड़ेगा? बताओ भाई, प्रेम मंदिर आपको कहां पर दिखाई पड़ेगा? तो प्रेम मंदिर बड़ा ही सुंदर है और ये आपको यूपी में दिखाई पड़ता है। अगर आप मथुरा गए होंगे, मथुरा वृंदावन की यात्रा में जाते हैं तो आप प्रेम मंदिर के दर्शन जरूर करिएगा, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। ठीक है भाई, याद रखें प्रेम मंदिर ये भगवान कान्हा जी को लेकर फेमस है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके समक्ष है कि आप जगन्नाथपुरी मंदिर कहां पर देखते हो? जगन्नाथपुरी मंदिर कहां पर देखते हैं? तो ये जो मंदिर है ये आप उड़ीसा में देखते हैं। कहां पे भाई? इसे आप उड़ीसा में देखते हैं और ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक सवाल आपने और बताना है, वर्तमान में तमिलनाडु में कितने जिले हैं? कमेंट बॉक्स में आप लोग आंसर देते रहा करिए। वर्तमान में तमिलनाडु में जिलों की संख्या 38 है। ठीक है, ये सवाल भी आप थोड़ा सा याद रखोगे तो आपके एग्जाम में आपको फायदा मिलेगा। वर्तमान में तमिलनाडु में जिलों की संख्या आप कितनी मानते हो? तो ये आप मानते हैं 38। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। मल्लिकार्जुन स्वामी मंदिर किस राज्य में या कहां पर देखते हैं आप? मल्लिकार्जुन स्वामी के विषय में बातचीत अगर करेंगे तो ये आप आंध्र प्रदेश में देखते हैं। कहां पे? आंध्र प्रदेश में। ठीक है, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है और आप इसे भी जरूर याद रखें। एक सवाल आपको और बताना है कि भाषा के आधार पे अलग होने वाला पहला राज्य कौन सा माना जाता है? तो भाषा के आधार पे अलग होने वाला जो पहला राज्य है वो भी आपका आंध्र प्रदेश माना जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन पर है, आप महाकालेश्वर मंदिर कहां देखते हो? जल्दी बताओ। महाकालेश्वर मंदिर जो है वो आप मध्य प्रदेश में देखते हैं। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कहां पर देखेंगे? ये आप मध्य प्रदेश में देखते हैं और ये बहुत महत्वपूर्ण भी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो मेहंदीपुर बालाजी का मंदिर कहां है? मेहंदीपुर बालाजी का जो मंदिर है वो आपको बताना है कि कहां पड़ता है। मेहंदीपुर एक स्थान है और ये राजस्थान में पड़ता है। ठीक है भाई, ये बालाजी को लेकर फेमस है और ये राजस्थान में आपको दिखाई पड़ेगा, आप इसे भी याद रखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो वैद्यनाथ मंदिर आप किस राज्य में देखेंगे? ये जो आपका वैद्यनाथ मंदिर है इसे आप किस राज्य में देखोगे? बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है।
चलिए, तो इसे आप झारखंड में देखते हैं। कहां पे? झारखंड में देखते हैं। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा और आप इसे भूलें ना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, सोमनाथ मंदिर आप कहां पर देखते हो? आपके समक्ष लिखा हुआ है सोमनाथ मंदिर, इसे आप कहां पर देखते हो? तो सोमनाथ मंदिर आपका गुजरात में है और ये वही मंदिर है जो मोहम्मद गजनवी के द्वारा लूटा गया था। एक सवाल आपसे कई बार पूछता है, महमूद गजनवी ने इसे कब लूटा था? तो वो समय था 1025-26 का, जब महमूद गजनवी के द्वारा सोमनाथ मंदिर को लूटा गया। ठीक है, ये भगवान शिव का पहला ज्योतिर्लिंग माना जाता है। ये आपका जो है वो भगवान शिव के पहले ज्योतिर्लिंग के रूप में जाना जाता है, माना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगला सवाल आपके समक्ष लिखा हुआ है, सिद्धि विनायक मंदिर किस राज्य में स्थित माना जाएगा? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, प्रयास करिए और बताइए। सिद्धि विनायक मंदिर जो है वो आप कहां पर देखते हैं? कौन बताएगा? चलिए, तो ये आप महाराष्ट्र में ही देखते हैं। ठीक है, इसे भी आप कहां पर देखते हो? इसे भी आप महाराष्ट्र में ही देखते हैं। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, ये महाराष्ट्र में मुंबई में पड़ता है और प्रसिद्ध गणेश मंदिर के रूप में आप इसे जानते हैं। ठीक है भाई, गणेश जी को लेकर ये फेमस है। आइए आगे बढ़ते हैं। तो ये त्र्यंबकेश्वर मंदिर आपको कहां दिखाई पड़ेगा? त्र्यंबकेश्वर मंदिर के बारे में अगर हम बात करेंगे तो ये आपको कहां दिखाई पड़ेगा? तो ये आपको महाराष्ट्र में दिखाई देगा। कहां पे? महाराष्ट्र में दिखाई देगा। आप इसे जरूर याद रखिएगा, ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, लोटस टेम्पल आपको कहां दिखाई देगा? लोटस टेम्पल को लेकर सवाल है, ये लोटस टेम्पल आपको कहां दिखाई देगा? क्या बताएंगे आप? फटाफट बोलिए। लोटस टेम्पल आपको नई दिल्ली में दिखाई देगा। कहां पे? नई दिल्ली में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि कोणार्क का सूर्य मंदिर आपको किस राज्य में दिखाई देगा? कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है वो आपको उड़ीसा में दिखाई देगा। कहां पे? ये आपको उड़ीसा में दिखाई देगा। आप इसको लेकर भी गलती वलती ना करें और इसे भूलने का प्रयास ना करें, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला सवाल है, भीमा शंकर मंदिर जो है वो आप कहां पर देखोगे? भीमा शंकर मंदिर को लेकर सवाल है, तो इसे आप महाराष्ट्र में देखेंगे। कहां पे? इसे आप महाराष्ट्र में देखेंगे और बड़ा ही फेमस मंदिर ये भी माना जाता है। कामाख्या देवी मंदिर कई बार आपके एग्जाम में पूछा गया है, तो ये जो आपका कामाख्या देवी मंदिर है ये आपको असम में दिखाई देगा। कहां पे? ये आपको असम में दिखाई देगा और आपके प्रसिद्ध मंदिरों में इसकी भी गिनती की जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है आपके स्क्रीन पर कि शशि सिंगड़ापुर मंदिर आप कहां पर देखते हो? सॉरी, सनी लिखा हुआ है, आप इसे पढ़ लीजिए, गलती से मैंने गलत पढ़ दिया। ये शनि सिंगणापुर मंदिर आप किस राज्य में देखते हैं? तो इसे आप देखते हो महाराष्ट्र में।
कहां पे देखते हो? इसे भी आप महाराष्ट्र में ही देखोगे और ये भी आपका प्रसिद्ध मंदिर माना जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला सवाल है कि महाबोधि मंदिर आप किस स्थान पर देखते हो या किस राज्य में देखते हो? सवाल को ठीक से पहले नोट कर लीजिए। महाबोधि मंदिर ये आपको बिहार में दिखाई पड़ेगा। कहां पे? ये आपको बिहार में दिखाई पड़ेगा और ये भी आपके लिए बहुत जरूरी है, आप इसे भी ध्यान में रखिए। चलिए बिहार की बात कर रहे हैं तो बिहार में जिलों की संख्या आप कितनी मानते हैं? बिहार में कितने जिले हैं वर्तमान में? तो बिहार में वर्तमान में जिलों की संख्या अड़तीस है। ठीक है भाई, बिहार के वर्तमान जिले कितने हैं? अड़तीस माने जाते हैं, आप इसे याद रखें। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे है, सबरीमाला मंदिर आप कहां पर देखते हो? सबरीमाला मंदिर को लेकर सवाल है कि सबरीमाला मंदिर आप कहां देखते हैं? तो ये जो मंदिर है वो आपको केरला में दिखाई पड़ेगा। कहां पे? ये जो मंदिर है वो आपको केरला में दिखाई देगा, आप इसे जरूर ध्यान में रखिए। ओमकारेश्वर मंदिर आपको कहां दिखाई देगा? ओमकारेश्वर मंदिर के विषय में बात करेंगे तो ये आपको मध्य प्रदेश में दिखाई पड़ेगा। कहां पे? मध्य प्रदेश में, और बहुत ज्यादा प्रसिद्ध मंदिर भी है, आप इसको याद जरूर रखें। आइए आगे बढ़ते हैं। तो लिंगराज मंदिर आपको कहां दिखाई देगा? तो लिंगराज मंदिर के विषय में अगर हम बातचीत करेंगे ये आपको उड़ीसा में दिखाई देगा। कहां पे? उड़ीसा में दिखाई देगा, आप इसे जरूर याद रखिएगा, ये भी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल है, नागेश्वर ज्योतिर्लिंग मंदिर किस राज्य में है? नागेश्वर ज्योतिर्लिंग मंदिर के बारे में बात करेंगे, ये आपका गुजरात में है। कहां पे है? गुजरात में है। इन सब सवालों को आप बिल्कुल ना भूलें, ये आपकी परीक्षा के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, श्री साईं बाबा मंदिर यानी शिरडी वाला मंदिर जो है वो आपको कहाँ दिखाई देगा? तो श्री साईं बाबा मंदिर या शिरडी वाला मंदिर आपको महाराष्ट्र में दिखाई देगा। कहाँ पे? ये आपको महाराष्ट्र में दिखाई देगा, जो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं। श्री नाथ जी मंदिर आपको कहाँ दिखाई देगा? श्री नाथ जी मंदिर के बारे में बात करेंगे तो ये आपको राजस्थान में दिखाई पड़ेगा। कहाँ पे? ये आपको राजस्थान में दिखाई पड़ेगा, जो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आइए आगे बढ़ें तो तिरुपति बालाजी का मंदिर आप कहाँ पर देखते हो? तिरुपति बालाजी का जो मंदिर है ये आप कहाँ पर देखते हो? तो ध्यान रखिएगा, इसे आप आंध्र प्रदेश में देखते हैं। कहाँ पे देखते हैं? इसे आप आंध्र प्रदेश में देखते हैं। इससे पहले हमने मेहंदीपुर बालाजी की बात करी थी जो आपका राजस्थान में था। ये तिरुपति बालाजी का मंदिर है जो आपका आंध्र प्रदेश में है। दोनों ही मंदिर बड़े फेमस हैं और दोनों ही मंदिर आपके एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं। ठीक है, बृहदेश्वर मंदिर जो है वो आपका कहाँ पड़ता है? तो जो आपका बृहदेश्वर मंदिर है वो आप तमिलनाडु में देखते हैं। कहाँ पे देखते हैं? वो आप तमिलनाडु में देखते हैं और ये आपका बहुत ही फेमस मंदिर है, आप इसे बिल्कुल भूले ना, आपके लिए बहुत जरूरी भी है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला सवाल है, दक्षिणेश्वर काली मंदिर आप कहां पर देखते हो? दक्षिणेश्वर काली मंदिर के विषय में सवाल है, इसे आप कहां पर देखते हैं? तो इसे आप पश्चिम बंगाल में देखते हैं। कहां पे देखते हैं? इसे आप पश्चिम बंगाल में देखते हैं। इसे याद करेंगे तो आपके लिए फायदेमंद है। चलिए आगे बढ़ते हैं। श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर आप कहां पर देखोगे? श्री रंगनाथ स्वामी मंदिर के विषय में अगर बात करेंगे तो इसे आप तमिलनाडु में देखोगे। कहां पे? इसे आप तमिलनाडु में देखोगे। ये बड़ा ही प्रसिद्ध मंदिर है। ठीक है, चलिए अगला सवाल है, चिदम्बरम मंदिर आप कहां पर देखते हैं? चिदम्बरम मंदिर को लेकर सवाल है, तो इसे आप तमिलनाडु में देखते हैं। कहां पे? इसे आप तमिलनाडु में देखते हैं। तो ये आपके 35 मंदिर मैंने आपको करा दिए। ये आपका भाग एक था। कौन सा? भाग एक। अब भाग दो आपके सामने हम बहुत जल्द लेकर आएंगे। ये आपका कैसा आपको लगा है, इसकी प्रतिक्रिया आपको कमेंट बॉक्स में देनी है। आइए थोड़ी मंदिर आप कहां पर देखते हैं या किस स्थान पर देखते हैं, ये आपको बताना है। तो आइए यहाँ पे इसका आंसर जो होगा वो केरला होगा। क्या होगा? केरला। ये जो मंदिर है आपको वो केरला में दिखाई देता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है आपके समक्ष, यमुनोत्री मंदिर आप कहां पर देखते हैं? यमुनोत्री मंदिर की बात करिए, गंगोत्री मंदिर की बात करिए, ये सब आपको कहां पर दिखाई देते हैं? ये सब आपको उत्तराखंड में ही दिखाई देते हैं। और सारे ही आपके एग्जाम को ध्यान में रखते हुए बहुत बढ़िया है, आपको याद रखना है। ठीक है, ये श्री द्वारिकाधीश मंदिर आपको कहां दिखाई पड़ता है? वैसे द्वारिकाधीश मंदिर बहुत सारे हैं और बहुत अलग-अलग स्थान पे प्रसिद्ध हैं, लेकिन सबसे फेमस अगर बात करेंगे तो द्वारिकाधीश मंदिर आपको गुजरात में दिखाई देता है। कहां पे? गुजरात में दिखाई देता है। इसके अतिरिक्त में यूपी में द्वारिकाधीश मंदिर आपको मथुरा में दिखाई पड़ेंगे। ठीक है भाई, आप इसको जरूर ध्यान में रखिए, ये आपके एग्जाम के लिए जरूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो रामेश्वरम मंदिर किस राज्य में आपको दिखाई देंगे? रामेश्वरम के बारे में बात करेंगे तो ये जो मंदिर है वो आपको तमिलनाडु में दिखाई देंगे। कहां पे? तमिलनाडु में। इसे आप बिल्कुल ना भूलें, ये आपके एग्जाम को ध्यान में रखते हुए बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ा जाए। अगला सवाल है, कैलाशनाथ मंदिर किस राज्य में स्थित दिखाई पड़ेगा? कैलाशनाथ मंदिर जो है वो आपको कहां दिखाई पड़ेगा? तो ये आपको तमिलनाडु में दिखाई पड़ेगा। कहां पे? तमिलनाडु में। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसे याद रखिए, बिल्कुल भी भूले ना। ठीक है, चलिए आगे बढ़ा जाए। अगला सवाल है, तुंगनाथ मंदिर किस राज्य में है या किस स्थान पर है? तो तुंगनाथ मंदिर के विषय में बात किया जाए, ये आपका उत्तराखंड में स्थित है। कहां पे? ये आपका उत्तराखंड में स्थित माना जाता है। अच्छा, उत्तराखंड किससे और कब अलग हुआ था? तो आप जान लीजिएगा, उत्तराखंड यूपी से अलग हुआ था उत्तर प्रदेश से। अच्छा, पूछता है कब अलग हुआ था, तो 2000 में अलग हुआ था। अब एक महत्वपूर्ण बात यह है कि जब 2000 में ये अलग हुआ था तब इसका नाम था उत्तरांचल, और उसके बाद 2007 में इसका नाम हुआ उत्तराखंड।
इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे मंदिर यहाँ पे फेमस है। अगला सवाल है, वेलूर मठ किस राज्य में आपको दिखाई पड़ेगा? तो आपका जो वेलूर मठ है ये आपको पश्चिम बंगाल में दिखाई पड़ेगा। कहाँ पे? वेस्ट बंगाल में। ठीक है, तो चीजें इंपॉर्टेंट हैं, आप इन्हें याद भी रखें। आइए आगे बढ़ा जाए। अगला सवाल है, श्रृंगेरी पीठ आप कहां पर देखते हो? तो ये जो आपका श्रृंगेरी पीठ है वो आपको कर्नाटक में दिखाई पड़ेगा। कहां पे? ये आपका कर्नाटक में आपको दिखाई पड़ेगा और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ा जाए। अगला सवाल है, ज्वालामुखी मंदिर किस राज्य में स्थित है? ज्वालामुखी मंदिर आप कहां देखते हो? तो ज्वालामुखी मंदिर आप हिमाचल प्रदेश में देखते हो। कहां पे देखते हैं आप? हिमाचल प्रदेश में। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, आपकी परीक्षा को ध्यान में रखते हुए सारे ही सवाल बनाए गए हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ा जाए। महाबलेश्वर मंदिर आप कहां पर देखते हैं? तो ये जो महाबलेश्वर मंदिर है इसे आप महाराष्ट्र में देखते हैं। अच्छा, एक सवाल आप सभी को कमेंट करना है कि आपका महाराष्ट्र में कितना जिला है, बताइए बेटा, महाराष्ट्र में आप कितने जिले मानते हैं? बोलो भाई, कौन बताएगा आप में से? महाराष्ट्र में जिलों की संख्या 38 मानी जाती है, 38। क्लियर है? चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए। आइए आगे बढ़ा जाए। तो अगला सवाल है, श्री सीता चंद्र स्वामी मंदिर कहां पर दिखाई पड़ेगा? तो ये आपका श्री सीता चंद्र स्वामी मंदिर आप तेलंगाना, आंध्र प्रदेश में भी देखते हैं। तो याद रखिएगा, ये तेलंगाना राज्य का गठन कब माना जाता है या किससे अलग होकर बना था? तो तेलंगाना राज्य जो है वो आंध्र प्रदेश से अलग होकर बना था। थोड़ी जानकारी अगर जाने तो तेलंगाना राज्य का गठन 2 जून 2014 को माना जाता है। कब? 2 जून 2014। ये आपके एग्जाम को लेकर बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सारे ही आपसे पूछे गए हैं कई कई बार। 2 जून 2014। आपको बताना है ब्रह्मेश्वर मंदिर कहां पर दिखाई पड़ेगा। ये जो आपका ब्रह्मेश्वर मंदिर है ये आपको कहां पर दिखाई पड़ेगा? तो ये आपका उड़ीसा में दिखाई पड़ेगा। ये आपका कहां पे? ये आपको उड़ीसा में दिखाई पड़ेगा। इसे आप ध्यान रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके परीक्षा के लिए भी। चलिए उड़ीसा को टिक करके हम आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है कि एकांबरनाथ मंदिर आप कहां पर देखते हैं? एकांबरनाथ मंदिर जो है वो आपका कहां पर स्थित है? तो ये मंदिर आप तमिलनाडु में देखते हैं। कहां पे? ये मंदिर आप तमिलनाडु में देखते हैं और आपको मालूम होना चाहिए। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगला सवाल है, त्यागराज मंदिर आप कहां पर देखोगे? कई बार पूछा गया सवाल है। त्यागराज मंदिर जो है वो भी आपको तमिलनाडु में ही दिखाई पड़ेगा। कहां पे?
तमिलनाडु में ही दिखाई पड़ेगा। और ये सारे मंदिर जो हैं वो बहुत ही प्रसिद्ध हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ा जाए तो अगला सवाल है, वडक्कुनाथ मंदिर आप कहां पर देखोगे? वडक्कुनाथ मंदिर के विषय में बात करेंगे, ये आप केरला में देखेंगे। कहां पे देखेंगे? ये आप केरला में देखोगे और ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण रहेगा आपके लिए। चलिए आगे बढ़ा जाए तो गंगोत्री मंदिर किस राज्य में आप देखेंगे? गंगोत्री मंदिर के बारे में बातचीत किया जाए, इसे आप उत्तराखंड में देखेंगे। कहां देखेंगे? इसे आप उत्तराखंड में देखेंगे और ये बहुत ही ज्यादा जरूरी है आपके लिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, गुरुवायूर मंदिर आप कहां पर देखोगे? सवाल को पुनः पढ़िएगा, गुरुवायूर मंदिर जो है वो आप कहां पर देखोगे? तो ये मंदिर आपको केरला में दिखाई पड़ेगा। कहां पे? ये मंदिर आपको केरला में दिखाई पड़ेगा। अच्छा, आपने बताना यह है कि सर्वाधिक रबर या प्राकृतिक रबर सबसे ज्यादा कहां पे होती है? तो ये भी आपकी केरला में ही होती है। कहां पे? केरला में ही होती है। तो केरला आपको दिमाग में रखना है। ठीक है भाई, आइए आगे बढ़ा जाए। अगला सवाल है कि श्री कल्पेश्वर मंदिर आप कहां पर देखते हो? श्री कल्पेश्वर मंदिर के बारे में अगर बात करेंगे तो ये आप उत्तराखंड में देखते हो। कहां पे देखते हो आप? ये आप उत्तराखंड में देखते हो और ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण रहेगा आपके लिए। अगला सवाल है, तारा तारिणी मंदिर आप कहां पर देखोगे? सवाल है तारा तारिणी मंदिर को लेकर और ये आप कहां पर देखोगे? तो ये आप उड़ीसा में देखते हो। कहां पे? ये आप उड़ीसा में देखते हो। बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण रहेगा आपके लिए। चलिए आपने बताना है कि चेन्ना केशव मंदिर कहां पर दिखाई पड़ेगा आपको? चेन्ना केशव मंदिर आपको कहां पर दिखाई पड़ेगा? तो ये मंदिर आपको कर्नाटका में दिखाई देगा। कहां पे भाई? ये मंदिर आपको कर्नाटका में दिखाई देगा, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपकी परीक्षा के लिए। आइए आगे बढ़ते हैं। एरावतेश्वर मंदिर आप कहां पर देखेंगे? तो आपका जो एरावतेश्वर मंदिर है ये आपको तमिलनाडु में दिखाई पड़ेगा। कहां पे? ये आपको तमिलनाडु में दिखाई पड़ेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, विरूपाक्ष मंदिर आप किस राज्य में देखते हैं? विरूपाक्ष मंदिर आप कहां पर देखते हैं? तो ये आप कर्नाटका में देखते हैं। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा लीजिएगा, जिससे हमारे आने वाले सारे वीडियो आप तक समय से पहुंचे। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, जिससे हमारा मनोबल बढ़ता रहे और आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो लाते रहें। कर्नाटका में 31 नंबर का जिला एक बनाया गया है, उसका नाम आपको बताना है। कर्नाटका में वर्तमान में जिलों की संख्या 31 हो गई है और इनका इकतीसवां जिला जो बनाया गया है उसका नाम है विजयनगर। चलिए, शोर मंदिर आप कहां पर देखोगे? तो ये जो आपका शोर मंदिर है ये आपको कहां पर दिखाई देगा? ये आपको तमिलनाडु में दिखाई देगा।
ठीक है भाई, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है आपके लिए। आइए आगे बढ़ा जाए तो ज्येष्ठा देवी मंदिर आपको कहां पर दिखाई देगा? ये जो आपका ज्येष्ठा देवी मंदिर है वो आपको जम्मू कश्मीर में दिखाई पड़ेगा। कहां पे? जम्मू कश्मीर में दिखाई पड़ेगा और ये भी आपके एग्जाम को लेकर जरूरी है, याद रखें। आइए, हजारा राम मंदिर कहां पर दिखाई पड़ेगा? ये जो आपका हजारा राम मंदिर होता है वो आपको कहां पर दिखाई पड़ता है? तो ये आपको कर्नाटक में दिखाई पड़ेगा। कहां पे? ये आपको कर्नाटक में दिखाई पड़ेगा। ये बहुत बढ़िया सवाल है और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आइए आगे बढ़ते हैं। कैलाश मंदिर आप कहां पर देखते हैं? कैलाश मंदिर के बारे में बातचीत किया जाए तो कैलाश मंदिर आप महाराष्ट्र में देखते हैं। कहां पे? ये आप महाराष्ट्र में देखते हैं। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। थोड़ा सा कठिन नाम है इसका, गांगे कोंडा चोलीस्वरम मंदिर। ये आपको कहां पर दिखाई पड़ेगा या किस स्थान पे दिखाई पड़ेगा? तो इसके विषय में अगर जान लिया जाए तो ये आपको दिखाई पड़ेगा कहां पे? तमिलनाडु में। आप इसे याद रखें, बिल्कुल भूले ना, क्योंकि आपकी परीक्षा के लिए जरूरी है। अगला सवाल है कि राजरानी मंदिर आपको कहां पर दिखाई पड़ेगा? ये जो आपका राजरानी मंदिर है ये आपको कहां पर दिखाई पड़ेगा, ये आपको बताना है। ठीक है भाई, तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये उड़ीसा में पड़ेगा। कहां पे? उड़ीसा में। ठीक है, हम राजरानी मंदिर के विषय में बातचीत कर रहे थे और आपको मालूम भी होना चाहिए। आइए आगे बढ़ा जाए तो श्री बांके बिहारी मंदिर आपको कहां पर दिखाई पड़ेगा? श्री बांके बिहारी मंदिर जो है वो आपको कहां पर दिखाई पड़ेगा? तो ये आपको उत्तर प्रदेश में दिखाई पड़ेगा। कहां पे? उत्तर प्रदेश में दिखाई पड़ेगा और बहुत ही सुंदर मंदिर है, आप इसे याद रखें। चलिए आगे बढ़ा जाए तो अगला सवाल है कि कदरिया महादेव का मंदिर आपको कहां पर दिखाई पड़ेगा? कदरिया महादेव का जो मंदिर है वह हमें मध्य प्रदेश में दिखाई पड़ता है। कहां पे? मध्य प्रदेश में, एमपी में दिखाई पड़ता है। इसे आप जरूर याद रखें। आइए आगे बढ़ा जाए तो सहस्त्रबाहु मंदिर आप किस राज्य में देखते हैं? तो सहस्त्रबाहु जो मंदिर है वो आप कहां पर देखते हैं? ये आप मध्य प्रदेश में देखते हैं, एमपी में देखते हैं। सास बहू मंदिर ये आपको मध्य प्रदेश के अतिरिक्त राजस्थान में भी दिखाई पड़ता है। तो अगर आपसे पूछ ले और आपके पास ऑप्शन में मध्य प्रदेश ना रहे तो आप राजस्थान के साथ भी जा सकते हो, ये भी गलत नहीं है, ये भी सही है। ठीक है भाई, ये दोनों ही उत्तर हैं, दोनों ही स्थान पर आपको ये मंदिर दिखाई पड़ेगा। आइए आगे बढ़ते हैं तो आपने बताना है एकलिंग नाथ जी का मंदिर आप कहां पर देखते हो? एकलिंग नाथ जी का जो मंदिर है ये आप राजस्थान में देखते हो। कहां पे? ये आप राजस्थान में देखते हो। ठीक है, और ये भी आपकी परीक्षा के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आइए आगे बढ़ा जाए तो प्रसिद्ध बाला ये ब्रह्मा जी का जो मंदिर है वो कहां पर है आपको बताना है। प्रसिद्ध ब्रह्मा जी का मंदिर जो है वो पुष्कर राजस्थान में है। कहां पे?
पुष्कर राजस्थान में। और ये पॉइंट भी आपकी परीक्षा के लिए जरूरी है, याद रखें। अगला जो सवाल है, रघुनाथ मंदिर आप कहां पर देखते हैं? तो जो आपका रघुनाथ मंदिर है वो आपको जम्मू कश्मीर में दिखाई पड़ेगा। कहां पे? ये आपको जम्मू कश्मीर में दिखाई पड़ेगा और ये काफी प्रसिद्ध मंदिर है जो आपको याद रखना पड़ेगा। अगला सवाल है, श्री कनक दुर्गा देवी मंदिर जो है वो आप कहां पर देखते हैं? श्री कनक देवी, ये दुर्गा देवी मंदिर जो है वो आप आंध्र प्रदेश में देखते हैं। कहां पे देखते हैं? वो आप आंध्र प्रदेश में देखते हैं। अच्छा, तो इस तरीके से हमने कितने सवाल कंप्लीट कर लिए? 35 का हमने पहला पार्ट किया था, फर्स्ट वाला जो हमने आपको पहले प्रोवाइड किया था, और ये हमारा 35 का आज दूसरा पार्ट कंप्लीट होता है। ठीक है भाई, इसके बाद हम लोग पार्ट थर्ड भी करेंगे, जिसमें हम लोग कितने और सवाल देखने वाले हैं? 35 देखने वाले हैं। तो टोटल मिलाकर मंदिरों को लेकर हम 105 सवाल करेंगे और यही सवाल जो है आपकी परीक्षा में बार-बार पूछे जाते हैं। तो अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा है तो वो आप देख लीजिएगा जा करके। अगर आप तीसरा पार्ट देखना चाहते हैं तो उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। चलिए कुछ और बातें करने पर है, श्री थिल्लई नटराज मंदिर किस राज्य में दिखाई पड़ेगा? तो श्री थिल्लई नटराज मंदिर आपको तमिलनाडु में दिखाई देगा। आपको मालूम है तमिलनाडु को मंदिरों की नगरी कहा जाता है। ठीक है, थोड़ी जानकारी अगर और लिया जाए इसके विषय में तो तमिलनाडु के पास जिलों की संख्या 38 मानी जाती है, 38, और यह बिहार के साथ भारत में तीसरा सबसे अधिक जिलों वाला राज्य है। पहले पे आपका यूपी, उसके बाद एमपी, उसके अतिरिक्त अगर हम बात करते हैं तो बिहार और तमिलनाडु दोनों ऐसे राज्य हैं जिनके पास 38 जिले हैं। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, श्री अंबाजी मंदिर आप किस राज्य में देखते हैं? तो श्री अंबाजी मंदिर को आप गुजरात में देखते हैं। गुजरात जो कि फेमस है सोमनाथ के लिए, गुजरात जो कि फेमस है मोटेरा स्टेडियम के लिए, जिसको अब मोदी स्टेडियम कहा जाता है। ठीक है, और गुजरात बहुत सारी चीजों के लिए फेमस है, जैसे गिर राष्ट्रीय उद्यान, एशियाई शेरों के लिए, बहुत कुछ है गुजरात के पास। फिलहाल यहाँ पे अगर हम मंदिरों के विषय में बात करेंगे तो गुजरात का सोमनाथ मंदिर सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है। ठीक, चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला सवाल है, श्री चामुंडेश्वरी मंदिर आपको कहाँ दिखाई देगा? तो ये जो आपका चामुंडेश्वरी मंदिर होता है ये आपको कर्नाटक में दिखाई पड़ेगा। कहाँ पे? ये आपको कर्नाटक में दिखाई पड़ेगा और ये सवाल भी आपको दिमाग में सेट रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, श्री करणी माता का मंदिर आप कहां पर देखते हैं? श्री करणी माता का जो मंदिर है उसे आप राजस्थान में देखते हैं। कहां पे? राजस्थान में देखते हैं। अच्छा, राजस्थान के जो मंदिर होते हैं वो थोड़ा अलग ही टाइप के होते हैं, थोड़ा सा हटके होते हैं। जैसे सास बहू मंदिर, देवरानी जेठानी मंदिर, और इस तरीके से आप मतलब रिश्ते लगाकर जो मंदिर बनाए जाते हैं, इनमें राजस्थान आपका सबसे आगे है। क्लियर? चलिए आगे बढ़ा जाए। श्री मुक्तेश्वर मंदिर आपको किस राज्य में दिखाई देता है? तो ये जो आपका श्री मुक्तेश्वर मंदिर है ये आपको उड़ीसा में दिखाई देता है। ठीक है भाई, आप इसे जरूर ध्यान में रखिए। चलिए आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप न्यू हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। नीचे आपको बेल आइकन का बटन भी दिखेगा, आपको वो भी दबा देना है। और वीडियो को प्लीज लाइक जरूर करिएगा, क्योंकि मुझे पता है आपको वीडियो शायद अच्छा लगे। ठीक है, तो ये काम आपको जरूर कर लेना है, ये दोनों काम आप प्लीज आप सब लोग कर लीजिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। होयसलेश्वर मंदिर आपको कहाँ दिखाई पड़ेगा? तो ये जो आपका होयसलेश्वर मंदिर होता है ये आपका कर्नाटका में है। कहाँ पे है? कर्नाटका में। आप इसे जरूर ध्यान में रखिएगा, ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ेंगे तो अगला सवाल है, श्री शीतला माता मंदिर आपको किस राज्य में दिखाई देगा? श्री शीतला माता मंदिर आपको कहां पर दिखाई पड़ेगा? तो ये आपको हरियाणा में दिखाई पड़ेगा। हरियाणा की बातचीत कर लिया जाए, हरियाणा का सबसे प्रसिद्ध मेला कौन सा है? कमेंट करके बताइए। हरियाणा का सबसे प्रसिद्ध मेला कौन सा है? उत्तर हो जाएगा सूरज कुंड का मेला, जो कि हरियाणा फरीदाबाद में लगता है और ये बहुत ही खूबसूरत है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, श्री रामलला मंदिर आप कहां पर देखते हैं? श्री राम जन्मभूमि मंदिर आप कहां पर देखते हैं? अयोध्या आप कहां पर देखते हैं? सारे आंसर एक ही होंगे, उत्तर प्रदेश में देखते हैं आप। कई बार पूछा गया है अयोध्या किस नदी के किनारे है, तो अयोध्या सरयू नदी के किनारे है। अच्छा, एक महत्वपूर्ण सूचना, इन सब विषय को हम लोग, इन सब टॉपिक को हम लोग डिटेल में भी कर रहे हैं, जिसके दो पार्ट हमने आपको प्रोवाइड कर दिए हैं। तो अगर आप इन मंदिरों के बारे में विस्तार से भी पढ़ना चाहते हैं तो आप नीचे वीडियो में जाकर उन्हें भी देख पाएंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ा जाए। श्री मुंडेश्वरी मंदिर आप कहां पर देखते हैं? तो श्री मुंडेश्वरी मंदिर जो है वो आपको बिहार में दिखाई पड़ेगा। कहां पे? बिहार में दिखाई पड़ेगा और आप इसे जरूर याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ा जाए तो अगला सवाल है, मोढेरा का सूर्य मंदिर आपको किस राज्य में दिखाई पड़ेगा? तो ये जो आपका मोढेरा का सूर्य मंदिर है ये आपको गुजरात में दिखाई पड़ेगा। कहां पे? गुजरात में दिखाई पड़ेगा। इसे भी आप दिमाग में सेट रखना भूलना नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगला सवाल है, दंतेश्वरी मंदिर आपको कहां पर दिखाई पड़ेगा? तो ये जो आपका दंतेश्वरी मंदिर है ये आपको कहां पर दिखाई पड़ेगा? ये आपका छत्तीसगढ़ में दिखाई पड़ेगा बेटा। कहां पे? छत्तीसगढ़ में दिखाई पड़ेगा। आप इसे जरूर ध्यान में रखिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। श्री शांता दुर्गा मंदिर आपको किस राज्य में दिखाई पड़ेगा? श्री शांता दुर्गा मंदिर आपको गोवा में दिखाई पड़ेगा। कहां पे? गोवा में। ठीक है भाई, आप इसे बिल्कुल ना भूलें, ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। श्री तुलजा भवानी मंदिर किस राज्य में है? श्री तुलजा भवानी मंदिर, आपने ये मंदिर सुने कम होंगे लेकिन हैं और बड़े ही प्रसिद्ध हैं।
तो ये आपको दिखाई पड़ेगा महाराष्ट्र में, आप इसे जरूर ध्यान में रखिएगा, बिल्कुल भूले ना। आइए आगे बढ़ते हैं। श्री सालासर हनुमान जी का मंदिर आपको कहाँ दिखाई पड़ेगा? तो ये आपको दिखाई पड़ेगा राजस्थान में। ठीक है भाई, सालासर महाराज का जो मंदिर है ये बालाजी को लेकर फेमस है और ये आपको दिखाई पड़ेगा कहाँ पे? राजस्थान में। ठीक है, तो आप इसे ध्यान में रखिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं। तो अगला सवाल है, श्री विष्णुपद मंदिर आपको कहां पर या किस राज्य में दिखाई पड़ेगा? तो श्री विष्णुपद मंदिर जो है वो आपको कहां पर दिखाई पड़ेगा? ये आपको बिहार में दिखाई पड़ेगा। ठीक है भाई। अच्छा, बिहार का सबसे फेमस अभ्यारण्य बताइए कौन सा है? कौन बताएगा आप में से? बिहार का सबसे फेमस अभ्यारण्य वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान है, जो आपको याद रखना है, बिल्कुल भूलना नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो महाकालिका मंदिर आपको कहाँ दिखाई पड़ेगा? महाकाली जी का मंदिर आपसे पूछ रहा है, ये आपको कहाँ दिखाई पड़ेगा? बहुत इंपॉर्टेंट है। महाकालिका है ये, अलग दिमाग ना लगाना। तो ये आपका जो मंदिर है वो आपको गुजरात में दिखाई पड़ेगा, आप इसे दिमाग में रखिएगा। और ये आपके एग्जाम को लेकर भी बहुत बढ़िया सवाल है और याद कर लें आप लोग। गोवर्धन पीठ आपको कहाँ दिखाई पड़ेगा? बताओ भाई। गोवर्धन पीठ के बारे में बात करेंगे तो ये आपको कहाँ दिखाई पड़ेगा, सब लोग बताइए। चलिए, तो ये आपका दिखाई पड़ेगा उड़ीसा में, जो आपको हर हाल में याद में रखना है, बिल्कुल भूलना नहीं है, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। रामेश्वरम मंदिर आप कहां पर देखते हैं? तो ये जो आपका रामेश्वरम मंदिर है ये आपका तमिलनाडु में देखते हैं। ठीक है, कहां पे? तमिलनाडु में। अच्छा, रामेश्वरम को लेकर हमारे एक राष्ट्रपति साहब बहुत फेमस हुए, नाम बताइए, कौन बताएगा आप में से? फटाफट ट्राई करिए सब लोग। हमारे राष्ट्रपति साहब डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, इनका संबंध आप रामेश्वरम से ही मानते हैं। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ा जाए तो अगला सवाल है, ज्योतिष पीठ कहां पर है? ज्योतिष पीठ के विषय में बातचीत कर रहे हैं तो ये आपका उत्तराखंड की कहानी है। कहाँ की? उत्तराखंड की कहानी है जो आपको याद रखनी है। चलिए आगे बढ़ा जाए तो श्री मुर्देश्वर स्वामी मंदिर आप कहां पर देखते हो? श्री मुर्देश्वर स्वामी मंदिर जो है वो आप कर्नाटका में देखते हैं। कहां पे? कर्नाटका में। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ा जाए तो अगला सवाल आपके स्क्रीन पे है, मनसा देवी मंदिर आप कहां पर देखेंगे? मनसा देवी मंदिर आप कहां पर देखेंगे? तो इसका उत्तर हो जाएगा मनसा देवी मंदिर आप उत्तराखंड में देखते हैं। उत्तराखंड का गठन 2000 में माना जाता है। ठीक है, उत्तराखंड किससे अलग होकर बना था? तो यूपी से अलग होकर बना था। उत्तराखंड जब बना था तब इसका नाम उत्तरांचल था। उत्तराखंड का नाम उत्तराखंड कब पड़ा? तो ये पड़ा 2007 में। तो ये सारी चीजें तो आपको रट्टा मार के रखनी है। 2007 में उत्तरांचल का नाम उत्तराखंड कर दिया गया।
चलिए आगे बढ़ेंगे तो श्री गेगेश्वर मंदिर जो है ये आपको कहाँ दिखाई पड़ेगा? श्री ग्रगेश्वर मंदिर जो है वो आपको कहाँ दिखाई पड़ेगा? तो ये आपको महाराष्ट्र में दिखाई पड़ेगा। इसे आप ध्यान में रखिएगा, ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। श्री चतुर्मुखम ब्रह्मलिंग, क्या लिखा हुआ है? ब्रह्मलिंगेश्वर मंदिर आपको कहाँ दिखाई पड़ेगा? चतुर्मुख ब्रह्मलिंगेश्वर मंदिर जो है ये आपको आंध्र प्रदेश में दिखाई पड़ेगा। कहाँ पे? ये आपको आंध्र प्रदेश में दिखाई पड़ेगा। एक सवाल आपने बताना यह है कि ये आपका तिरुपति बालाजी का मंदिर कहाँ पे है? कौन बताएगा आप में से? तिरुपति बालाजी का मंदिर आप कहाँ पर देखते हैं? तो ये आप आंध्र प्रदेश में देखते हैं। ठीक है भाई, आप इसे जरूर याद रखें। आपको बताना है कामाक्षी अम्मन मंदिर आप कहाँ पर देखते हैं? तो कामाक्षी अम्मन मंदिर जो है वो आप तमिलनाडु में देखते हैं। कहाँ पे? तमिलनाडु में देखते हैं। ठीक है भाई, तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा और आपकी परीक्षा को ध्यान में रखते हुए आपके लिए जरूरी भी है, तो आप इसे भी याद रखें। चलिए आगे बढ़ा जाए तो अगला सवाल है श्री वैकोम महादेव का मंदिर आप कहां पर देखते हैं? तो श्री वैकोम महादेव का जो मंदिर है वो आप केरला में देखते हैं। कहां पे? वो आप केरला में देखते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, एक अभ्यारण्य है जिसका नाम है पेरियार, ये आप कहां पर देखते हो? पेरियार अभ्यारण्य जो है वो आप कहां पर देखते हैं? ये भी आप केरला में ही देखते हैं। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ा जाए तो अगला सवाल है राम रामप्पा मंदिर आप किस राज्य में देखते हैं? रामप्पा मंदिर के विषय में बातचीत किया जाए तो इसे आप तेलंगाना में देखते हैं। कहां पे? तेलंगाना में। अच्छा, तेलंगाना के विषय में जान लिया जाए तो तेलंगाना आंध्र प्रदेश से अलग हुआ 2014 में। आपको ध्यान में रखना है अलग हुआ कब? समय था 2 जून। क्या समय था भाई? समय था 2 जून जब आपका ये अलग हुआ, और आपको ये ध्यान में रखना है। ठीक है भाई, आंध्र प्रदेश से। ठीक है, तो आपने बताना है कि त्रिपुर सुंदरी माता मंदिर आप कहां पर देखते हैं? तो ये जो मंदिर है वो आप त्रिपुरा में देखते हैं। ठीक है भाई, ये जो मंदिर है वो आप कहां पर देखते हैं? त्रिपुरा में देखते हैं। आइए आगे बढ़ा जाए तो अगला सवाल है गोमतेश्वर मंदिर किस राज्य में है? गोमतेश्वर मंदिर जो है वो आपका कर्नाटका में है, इसे आप ध्यान में रखिएगा और ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? कर्नाटका के बारे में। बहुत ज्यादा बढ़िया सवाल है। चलिए तो आगे बढ़ा जाए, अगला सवाल है जटाशंकर धाम मंदिर आप कहां पर देखोगे? तो ये जो आपका जटाशंकर धाम मंदिर है उसे आप मध्य प्रदेश में देखेंगे। कहां पे? इसे आप मध्य प्रदेश में देखेंगे, एमपी में। एमपी में खजुराहो बड़ा फेमस है। एमपी की बात करेंगे तो जहां पे कुंभ का मेला लगता है, वहां का मंदिर भी बड़ा फेमस है। ठीक है भाई, अगला सवाल है कि मुंडेश्वरी मंदिर बिहार के किस जिले में दिखाई पड़ेगा? तो ये जो आपका मुंडेश्वरी मंदिर है ये आपको कैमू ये कैमूर जिले में दिखाई पड़ेगा। कहां पे? कैमूर जिले में आपको ये दिखाई पड़ेगा। बिहार जो फेमस है लीची को लेकर। ठीक है, सालासर बालाजी का जो मंदिर है ये आपको कहाँ दिखाई पड़ेगा? तो ये आपको दिखाई पड़ेगा राजस्थान में। ठीक है भाई, इसे आप दिमाग में सेट रखिएगा, बिल्कुल मत भूलिएगा। आगे बढ़ेंगे तो अगला सवाल है, कंदरिया महादेव का जो मंदिर है वो आपको कहाँ दिखाई पड़ेगा? कंदरिया महादेव का मंदिर आपको खजुराहो में दिखाई पड़ेगा। खजुराहो जो कि मध्य प्रदेश की कहानी है, ये आप सब जानते होंगे, इसके विषय में जानकारी आप सभी के पास होगी। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ा जाए। अगला सवाल है, शंकराचार्य द्वारा स्थापित श्रृंगेरी मठ किस स्थान पर है? तो शंकराचार्य के द्वारा स्थापित श्रृंगेरी मठ जो है वो स्थान रामेश्वरम है। आपको ये जरूर ध्यान में रखना है, ये भी आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर? चलिए, मेहंदीपुर बालाजी का जो मंदिर है वो किस राज्य में है? मेहंदीपुर बालाजी का जो मंदिर है वो राजस्थान राज्य में है। कहाँ पे है भाई? ये आपका राजस्थान में है, जो आपको हर हाल में दिमाग में सेट रखना है, बिल्कुल भूलना नहीं है। बहुत बढ़िया सवाल है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ा जाए तो अगला सवाल है, काशी विश्वनाथ मंदिर जो है वो आपको कहाँ दिखाई पड़ेगा? तो काशी विश्वनाथ मंदिर के बारे में बात करेंगे, ये आपको उत्तर प्रदेश में दिखाई पड़ेगा। कहाँ पे? ये आपको यूपी में दिखाई पड़ेगा। तो इस तरीके से हमारे यहाँ पे 105 सवाल हमने आज कंप्लीट कर लिए हैं जो भारत के मंदिरों से बनते हैं। इसका पार्ट वन और पार्ट टू आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर मिल जाएगा, जहां से आप उस पर भी क्लिक करके उसको भी आप सभी लोग जरूर देख लीजिएगा। ठीक है, आप सभी को ये काम कर लेना है, इसके पहले के दो पार्ट भी पूरे देख लेने हैं जिससे आपके सब क्लियर हो जाएं। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। एक और सी का नाम है तो आपको ध्यान में रखना है, ये ब्रह्मपुत्र नदी का नाम है। किसका नाम है भाई? ये आपकी ब्रह्मपुत्र नदी का नाम है और ये पॉइंट आपको दिमाग में सेट रखना है, भूलना नहीं है। अच्छा, ब्रह्मपुत्र की नदी को जो इसकी लंबाई को लेकर भी कई बार आपके एग्जाम में सवाल पूछे गए हैं, तो इसकी लंबाई के आंकड़े जो हैं वो अलग-अलग किताबों में आपको अलग-अलग मिलते हैं। कुछ किताबों में इसकी लंबाई 2900 किलोमीटर मिलती है, कुछ किताबों में इसकी लंबाई 2850 मिलती है, कुछ किताबों में इसकी लंबाई 2880 मिलती है। ठीक है, तो फिलहाल जो सबसे ज्यादा देखने को मिलती है वो आपको 2900 किलोमीटर मिलती है, तो आप इसे दिमाग में सेट कर लें। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, कौन सी नदी को सांगपो भी कहा जाता है? ये नाम किस नदी के लिए प्रयोग किया जाता है? तो ध्यान में रखिएगा, ये सांगपो नाम आप ब्रह्मपुत्र नदी के लिए ही प्रयोग करते हैं। किसके लिए? ब्रह्मपुत्र नदी के लिए ही प्रयोग करते हैं।
अगले सवाल की बात करेंगे, तिब्बत में किसका दूसरा नाम तांगस्पो है? तिब्बत में किसका दूसरा नाम ये है? तो ये आपको बताना है। ये ब्रह्मपुत्र का है। किसका है? ये आपका ब्रह्मपुत्र का है। इसको आप ध्यान में रखिएगा, ये बहुत ज्यादा जरूरी है आपके लिए। क्लियर? चलिए, अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करने पर ब्रह्मपुत्र नदी को किस नाम से संबोधित किया जाता है? अरुणाचल प्रदेश में जब ब्रह्मपुत्र नदी प्रवेश करती है तो उसका नाम दिहांग हो जाता है। क्या हो जाता है? इसका नाम हो जाता है दिहांग। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, ये सारे ही जरूरी हैं आपके लिए। ठीक है, चलिए एक सवाल कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करके बताना है, उगते सूरज का पर्वत किसे कहा जाता है? नीचे कमेंट बॉक्स होगा जहां पर आपको कमेंट करके सभी को बताना है कि उगते सूरज का पर्वत किसे कहा जाता है। अगला सवाल है, मानस किस नदी की उपनदी है? तो मानस आपकी ब्रह्मपुत्र नदी की ही उपनदी है। तो ये सारे सवाल किससे बनते हैं? ब्रह्मपुत्र से बनते हैं, जो सब आपके समक्ष लिखे हुए हैं। कौन सी प्रसिद्ध नदी है जो विंध्य और सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला के मध्य से होकर गुजरती है? उस फेमस नदी का नाम बताना है जो विंध्य और सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला के मध्य होकर गुजरती है। तो नाम याद रखिएगा नर्मदा। क्या नाम आपको याद रखना है? नर्मदा। बिल्कुल भूलना नहीं है, बहुत ज्यादा जरूरी है आपके लिए। अगला सवाल है, बेतवा किस नदी की सहायक नदी है? तो बेतवा यमुना की सहायक नदी है। किसकी है? यमुना की सहायक नदी है, जो आपको ध्यान में रखना है, बिल्कुल नहीं भूलना है। चलिए, कौन सी नदी हिमालय से परे की नदी मानी जाती है? तो बहुत सारी नदियां हैं जो हिमालय से परे की नदियां हैं। तीन नदियों के नाम आपको मालूम है, सतलज, ब्रह्मपुत्र और सिंधु, जिनमें से एक यहाँ पे हम लिख देते हैं सतलज। ठीक है, बाकी तीनों के नाम हमने आपको बता ही दिए हैं, आपको ध्यान में रखना है। आइए, भारत में सबसे ऊंची ज्वारी ज्वार भित्ति वाली नदी कौन सी मानी जाती है? तो सबसे ऊंची ज्वारी ज्वार भित्ति वाली जो नदी है वो आप हुगली को कहते हैं। किसको कहते हैं? हुगली को कहते हैं। एक सवाल कमेंट बॉक्स में आपको बताना है, कोलकाता किस नदी के किनारे बसा हुआ है? कोलकाता किस नदी के किनारे बसा हुआ है, ये आपको कमेंट में बताना है। चलिए आगे बढ़ेंगे तो भारत में सबसे बड़ा नदी मुख किस नदी के मुख पर है? भारत में सबसे बड़ा जो नदी मुख है वो किस नदी के मुख पर है? तो वो आपका हुगली होगा। ठीक है भाई, क्या होगा? वो आपका हुगली होगा। ये भी आपको दिमाग में सेट रखना है। अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे तो भारत का सबसे बड़ा ज्वारनद मुख किस नदी के मुहाने पर स्थित है? भारत का सबसे बड़ा ज्वारनद मुख जो है वो हुगली नदी के मुहाने पर स्थित है। किसके? हुगली के। तो ये पॉइंट भी आपके लिए जरूरी है, आप इन्हें ध्यान रखें। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं तो खारी नदी जिस अपवाह तंत्र का एग्जाम्पल है उसे क्या कहते हैं आप? खारी नदी जिस अपवाह तंत्र का उदाहरण है उसे वो कहानी है बंगाल की खाड़ी। यहाँ पे थोड़ा सा खाड़ी गलत लिखा हुआ है, इसको आप सही कर लीजिए।
बंगाल की खाड़ी। ठीक है, तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखने हैं, ये सब आपके लिए जरूरी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो कौन सी नदियां बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं? बहुत सारी नदियां हैं जिनमें से कुछ के नाम अगर आपको बताने होंगे तो बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियां गंगा, ब्रह्मपुत्र, गोदावरी, महानदी, कृष्णा, कावेरी, ये सब आपको ध्यान में रखना है। ये कौन सी हैं? ये सब बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। ठीक है, एक सवाल है, दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है क्यों? आप सभी जानते हैं कि दामोदर को बंगाल का शोक कहा जाता है। इसका रीजन क्या है? क्योंकि इसमें तबाही मचाने वाली बाढ़ आती है, इसमें बड़ी खतरनाक सी बाढ़ आती है, यही वजह है कि इसे क्या कहा जाता है? बंगाल का शोक कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगला सवाल है, जब नदी मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करती है तो वह मोड़दार मार्ग पर बहने लगती है, इसको क्या कहते हैं? जो मोड़दार मार्ग होता है इसे क्या कहा जाता है? इसे आप विसर्प कहते हैं। क्या कहते हो? विसर्प। ठीक है भाई। माजुली संसार का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, ये किस राज्य में है? तो ये आपका असम राज्य में है। एक सवाल कमेंट बॉक्स में आपको बताना है, ये किस नदी से संबंधित है? ये जो आपका माजुली है उसकी कहानी किस नदी से संबंधित है? ठीक है, तो सभी लोग बताएंगे। भीमा किस नदी की सहायक नदी है? भीमा को लेकर सवाल है, तो भीमा कृष्णा नदी की सहायक नदी है, ध्यान रखेंगे आप। किसकी है? कृष्णा, जिसकी टोटल लंबाई 1400 किलोमीटर है, ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सी नदी उड़ीसा में अपना डेल्टा बनाती है? तो बड़ी फेमस नदी है महानदी, ये उड़ीसा में अपना डेल्टा बनाती है, ध्यान रखिएगा। इसकी टोटल लंबाई 900 किलोमीटर के आसपास मानी जाती है। हगरी सहायक नदी मानी जाती है, तो ये हगरी जो है वो किसकी सहायक है? ये तुंगभद्रा की सहायक मानी जाती है। ये पॉइंट भी आपको दिमाग में रखना है, बिल्कुल भूलना नहीं है और बहुत जरूरी है। भागीरथी नदी निकलती है, ये आपकी जो भागीरथी नदी है वो निकलती है गोमुख से निकलती है, ये भी आपको दिमाग में रखना है, भूलना नहीं है। चलिए, जोग जलप्रपात जो है वो किस नदी पर स्थित है? जोग जलप्रपात की बात करें तो ये आपका शरावती नदी पर स्थित है। किस पर है? शरावती पर। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखना है, ये भी आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, भूलिएगा बिल्कुल नहीं। ठीक है भाई, चलिए आगे बढ़ते हैं। कर्नाटका स्थित जोग जलप्रपात किस नदी पर है? वही सवाल आ गया, तो ये भी आपका शरावती नदी से ही संबंधित है।
आगे बढ़ते हैं तो मध्य भारत से निकलकर यमुना गंगा में मिलने वाली नदी कौन सी मानी जाती है? तो भैया ध्यान में रखेंगे आप, बहुत सारी नदियां हैं, लेकिन यहाँ पे जो आपको आंसर हम दे रहे हैं वो बेतवा नदी, ठीक है, बेतवा को दिमाग में सेट रखना है। वह नदी कौन सी है जिसके बारे में आंध्र प्रदेश, कर्नाटका और महाराष्ट्र के बीच विवाद चल रहा है? तो यहाँ पे नाम ठीक से पढ़ लीजिएगा, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका और महाराष्ट्र, इनके बीच विवाद कृष्णा नदी को लेकर है। ठीक है भाई, कृष्णा नदी को लेकर, तो चीजें ध्यान में रखिएगा, जरूरी है आपके लिए। विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है कौन सा? विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा जो है वो है कौन सा? तो वो सुंदरवन का डेल्टा है, जिसको गंगा और ब्रह्मपुत्र के द्वारा बनाया जाता है। यह आपका सुंदरवन का डेल्टा है जिसका निर्माण कौन करता है? इसका निर्माण गंगा और ब्रह्मपुत्र की नदियों के द्वारा किया जाता है। ये पॉइंट आपको दिमाग में रखना है, बिल्कुल भूलना नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं तो अगला सवाल होगा, दूध गंगा नदी निम्नलिखित में से किस राज्य में आपको दिखाई देगी? तो आपकी जो दूध गंगा नदी है वो आपको दिखाई देगी कहाँ पे? ये आपको जम्मू कश्मीर में दिखाई देगी। दूध गंगा के बारे में बातचीत करेंगे तो ये आपको जम्मू कश्मीर में दिखाई पड़ेगी। अगला सवाल है, अमरावती किस नदी की सहायक नदी है? तो अमरावती के बारे में आपको दिमाग में रखना है, ये नर्मदा नदी की सहायक नदी है। किसकी है? ये नर्मदा नदी की सहायक नदी है। ये पॉइंट आपको दिमाग में रखना है, बिल्कुल भूलना नहीं है। चलिए अंतःस्थलीय अपवाहन नदी का उदाहरण आपको बताना है। तो कौन सी नदी है जो अंतःस्थलीय अपवाहन नदी का उदाहरण है? तो ये घग्गर हो जाएगा। क्या हो जाएगा भाई? ये घग्गर हो जाएगा। और ये पॉइंट भी आपको दिमाग में सेट करके रखने हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं तो भारत के उत्तरी मैदान तीन प्रमुख नदी प्रणालियों से बने हैं, जिनमें सिंधु, गंगा और कौन सी नदी आती है? तो इनमें सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी आती है। ठीक है, सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र को आप शामिल करते हैं। चलिए आगे बढ़ा जाए तो इंदौर के समीप स्थित जानापाव पहाड़ी जो है वो किसका स्रोत माना जाता है? ये किस नदी का स्रोत माना जाता है? तो भाई ध्यान में रखेंगे आप, ये चंबल नदी का स्रोत माना जाता है। किसका है ये? चंबल नदी का स्रोत माना जाता है। तो ध्यान में रखिएगा, बिल्कुल भूलिएगा नहीं। भारत की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? तो भारत की सबसे बड़ी सहायक नदी के विषय में बात करेंगे, यमुना है। अच्छा, यमुना की टोटल लंबाई कितनी है? कमेंट बॉक्स में आपको लिखना है, यमुना की टोटल लंबाई कितनी है। फिलहाल आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, हेमावती किस नदी की सहायक नदी है? तो हेमावती जो है वो आपकी कावेरी नदी की सहायक नदी है। किसकी है? कावेरी नदी की सहायक नदी है। तो ये पॉइंट सब आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल है, दो नदियों के बीच की जो उपजाऊ भूमि होती है उसे आप क्या कहते हैं? दो नदियों के बीच की उपजाऊ भूमि को आप क्या कहते हो? दोआब कहते हो। ठीक है भाई, दो आब, ये भी आपको ध्यान में रखना है। बाढ़ के कारण या बाढ़ के दौरान नदी चैनल के किनारे एक साथ बढ़े चौड़े और किनारबंदी को आप क्या कहते हैं? तो इसे आप तटबंध कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? इसे आप तटबंध कहते हो। ये आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, इंपॉर्टेंट है। किस नदी का उद्गम नेपाल में है और वह गंगा नदी में आकर मिल जाती है? तो ध्यान में रखिएगा कोसी नदी। किसके बारे में बातचीत कर रहे थे हम लोग? कोसी नदी। ये भी थोड़ा सा जरूरी रहेगा आपके लिए। इसका उद्गम नेपाल में है और वह गंगा नदी में आकर मिल जाती है। तो इस तरीके से हमने नदियों के 35 सवाल किए जो आपके भाग एक में आपके समक्ष प्रस्तुत थे और ये आपके एग्जाम में बार-बार पूछे गए हैं। जल्द ही भाग दो आपके सामने होगा। गंगा नदी की सहायक है, किसकी है? ये आपके गंगा नदी की सहायक के रूप में जानी जाती है, मानी जाती है। ठीक है, तो ये पॉइंट आपको जरूर याद में रखना है। गंगा नदी के दो प्रमुख स्रोत क्या हैं? तो गंगा नदी के दो प्रमुख स्रोत अगर आपसे कोई पूछता है तो आप भागीरथी और अलकनंदा बताते हैं। क्या? भागीरथी और अलकनंदा बताते हैं। ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और आपको ध्यान भी इसे रखना है। चलिए, भागीरथी और अलकनंदा गंगा में कहां पर मिलती हैं? ये सवाल बहुत बार पूछा गया है। तो भागीरथी और अलकनंदा गंगा में कहां पर मिलती हैं? स्थान है देवप्रयाग। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है, किसी को भूलना नहीं है। ठीक है भाई, चलिए अगला सवाल। अच्छा, एक कमेंट करके आपको बताना है देवप्रयाग किस राज्य में पड़ता है। आप सभी को कमेंट करके बताना है कि देवप्रयाग नामक स्थान किस राज्य में पड़ता है। चलिए, कहां पर भागीरथी और अलकनंदा के मिलने से गंगा बनती है? कहां पर भागीरथी और अलकनंदा नदी के मिलने से गंगा का निर्माण होता है? तो ध्यान में रखिएगा, देवप्रयाग की बात करेंगे। वही सवाल है जो ऊपर था, उसी को यहां पर ठीक तरीके से लिख दिया गया है। गंगा नदी का निर्माण हो जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो भारत में सबसे बड़ी नदी कौन सी है? अपनी सबसे बड़ी नदी के रूप में आप किसको जानते हैं? तो सबसे बड़ी नदी हमारी कौन सी है? गंगा है। कौन सी है? गंगा है। और गंगा की लंबाई तो आप सब जानते ही हैं, पच्चीस पच्चीस है, दो पांच दो पांच किलोमीटर ये गंगा की लंबाई है। और ये आपको ध्यान में भी रखना है, बिल्कुल भूलना नहीं है किसी को भी। चलिए आगे बढ़ा जाए तो अगला सवाल है, गंडक किस नदी की सहायक नदी है? गंडक को लेकर सवाल है कि गंडक जो है वो किस नदी की सहायक नदी है? सभी लोग बताइए। गंडक जो है वो गंगा नदी की सहायक नदी है। ठीक है, ये आपके गंगा नदी की सहायक के रूप में जानी जाती है। चलिए अगला सवाल है, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी मानी जाती है? प्रायद्वीपीय मतलब <laughs> दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी मानी जाती है? तो गोदावरी मानी जाती है। ठीक है, गोदावरी दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी के रूप में जानी जाती है। चलिए अगला सवाल वही नीचे लिखा हुआ है कि दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी कौन सी है? तो दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी आपकी गोदावरी ही है। कौन सी है? गोदावरी ही है। इसकी लंबाई चौदह पैंसठ किलोमीटर आप मानते हो। कितनी? चौदह पैंसठ किलोमीटर आप इसकी लंबाई मानते हो। एक सवाल आपको बताना है कि गोदावरी नदी निकलती कहाँ से है? ये आपका सवाल है, गोदावरी नदी जो है वो आपकी निकलती कहाँ से है? सभी लोग प्रयास कीजिए और बताइए नीचे कमेंट बॉक्स में। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अगला सवाल है, तवा किस नदी की सहायक नदी मानी जाती है? तो आपकी जो तवा है ये नर्मदा नदी की सहायक नदी मानी जाती है। किसकी है? नर्मदा नदी की सहायक नदी के रूप में जानी जाती है। एक सवाल मैंने आपसे कई बार बताया है कि डेल्टा ना बनाने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो कमेंट कीजिएगा। डेल्टा ना बनाने वाली सबसे लंबी नदी आपकी नर्मदा है। ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। आइए एक सवाल आपको बताना है कि गोदावरी नदी जो है वो प्रमुख रूप से कहां कहां बहती है, सबसे ज्यादा किन किन स्थानों पर बहती है? तो आपकी जो गोदावरी है वो महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश इनमें होकर बहने का काम करती है, जो आपको याद में रखना है। चलिए एक सवाल आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है, महाराष्ट्र में जिलों की संख्या कितनी है? कमेंट कीजिएगा, महाराष्ट्र में जिलों की संख्या आप कितनी मानते हैं? तो बड़ा इंपॉर्टेंट है। किसको दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है? किसको दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है? तो लंबाई के आधार पर दक्षिण भारत की गंगा आप गोदावरी को कहते हैं, जबकि पवित्रता के आधार पर दक्षिण भारत की गंगा आप कावेरी को कहते हैं। ठीक है, आपको ये सवाल सब ध्यान में रखने हैं। एक लंबाई के आधार पे है और एक पवित्रता के आधार पे है, कावेरी। पॉइंट याद रखिएगा। भारत के दक्षिणी प्रायद्वीपीय में कौन सी नदी देश के दूसरे सबसे बड़े नदी क्षेत्र का निर्माण करती है? तो गोदावरी ही है जो आपके दूसरे सबसे बड़े नदी क्षेत्र का निर्माण करती है। तो ये पॉइंट भी आपके लिए जरूरी है और याद भी रखने हैं। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, भारत की किस नदी को आप बूढ़ी गंगा कहते हो? भारत की किस नदी को आप वृद्ध गंगा कहते हो? तो ध्यान में रखिएगा, बूढ़ी गंगा गोदावरी ही कहलाती है। आपकी गोदावरी नदी को ही क्या कहा जाता है? बूढ़ी गंगा के नाम से जाना जाता है। ठीक है, कावेरी नदी का उद्गम बताना है आपको। कावेरी नदी निकलती कहां से है, कई बार पूछा गया है। तो ये ब्रह्मगिरी पहाड़ियां, ठीक है, ये ब्रह्मगिरी पहाड़ियां ही कावेरी नदी का उद्गम मानी जाती हैं। कावेरी नदी गिरती कहाँ पे है? तो कावेरी नदी के गिरने को लेकर भी सवाल बहुत बार पूछा गया है। ये बंगाल की खाड़ी में गिरती है। कहाँ पे? बंगाल की खाड़ी में गिरने का काम करती है। कौन सी नदी भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है, रिफ्ट वैली से होकर? तो फेमस नदी की बात करेंगे तो आपका नर्मदा होगा। ठीक है, अगर प्रसिद्ध पूछ रहा है आपसे तो आपका आंसर क्या होगा? नर्मदा होगा। बड़ा इंपॉर्टेंट है, भूलिएगा नहीं। चलिए, सोन किस नदी की सहायक नदी मानी जाती है? सोन, सोन के विषय में बात करेंगे तो ये गंगा नदी की सहायक है। सोन बड़ी चमकदार है और ये बिहार की प्रमुख नदियों में सोन की गिनती की जाती है। क्लियर? तो पॉइंट जरूरी है, ध्यान रखें। लोहित किस नदी की सहायक नदी है? लोहित को लेकर सवाल है तो ये ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक है। किसकी है भाई? ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी के रूप में जानी जाती है। एक सवाल आपको और बताना है, चंबल किस नदी की सहायक है? तो चंबल आपकी यमुना नदी की सहायक मानी जाती है। किस नदी की है? यमुना नदी की सहायक मानी जाती है। चलिए आपको बताना है भारत की किस नदी का अंतर्देशीय जल निकास है। भारत की किस नदी का अंतर्देशीय जल निकास है? तो ये लूनी का है। आप इसे <coughs> दिमाग में सेट कर लीजिएगा। लूनी जो कि राजस्थान की प्रमुख नदी है, लूनी जिसकी टोटल लंबाई चार सौ पंचानवे किलोमीटर है। लूनी जो राजस्थान में 300 किलोमीटर से ज्यादा, तकरीबन 330 किलोमीटर प्रवाहित होती है। तो लूनी का स्थान राजस्थान के लिए जो है इंपॉर्टेंट है। भारतीय मरुस्थल की एक महत्वपूर्ण नदी के रूप में आप किसको जानते हैं? तो लूनी को ही भारतीय मरुस्थल की एक प्रमुख नदी के रूप में देखा जाता है, जाना जाता है। ठीक है, ये पॉइंट भी ध्यान में रखें। भवानी किस नदी की सहायक नदी है? भवानी को लेकर जब भी सवाल करेगा तो ध्यान में रखना, ये कावेरी नदी की सहायक नदी है। अच्छा, कावेरी बहुत ज्यादा बड़ी नहीं है, इसकी जो लंबाई है वो लगभग 800 किलोमीटर ही है, तो याद रखिएगा कावेरी को लेकर। क्लियर? कोयना किस नदी की सहायक नदी है? तो आपकी जो कोयना है वो कृष्णा नदी की सहायक नदी है। किसकी है? कृष्णा नदी की सहायक नदी है। नर्मदा जल विवाद न्यायाधिकरण का किन राज्यों के बीच ये गठन है या सुलझाने के लिए गठन है? आपने इसका विवाद सुना होगा, ये किन राज्यों के मध्य है? तो भाई ये गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश प्रमुखता, इनके बीच में नर्मदा नदी का जल विवाद है। गोदावरी किस नदी का उद्गम बिंदु माना जाता है? गोदावरी को लेकर सवाल कर रहा है तो गोदावरी नदी का उद्गम बिंदु बताना है आपको। ये नासिक ठीक है, ठीक है, गोदावरी नदी का उद्गम बिंदु नासिक, महाराष्ट्र। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रायद्वीपीय भारत की एकमात्र बारहमासी नदी कौन सी मानी जाती है? तो प्रायद्वीपीय भारत की एकमात्र बारहमासी नदी के रूप में आप कावेरी का नाम लेते हैं। इसमें जलस्तर हमेशा एक जैसा रहता है। ठीक है, तो भाई ध्यान रखेंगे, कावेरी इंपॉर्टेंट नाम है। आइए आगे बढ़ें तो कावेरी नदी का जो जल विवाद है वो मुख्यतः किन दो राज्यों के साथ है? कावेरी नदी का जो जल विवाद है वो आप सब जानते होंगे, ये मुख्यतः कर्नाटक और तमिलनाडु के मध्य है। एक सवाल कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि तमिलनाडु के गवर्नर कौन है, तमिलनाडु के गवर्नर कौन है, ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। चलिए आगे बढ़ें तो उत्तर पूर्वी भारत में बहने वाली राष्ट्रीय नदी कौन सी मानी जाती है? उत्तर पूर्वी भारत में बहने वाली राष्ट्रीय पारी नदी के रूप में आप ब्रह्मपुत्र का नाम लेते हैं। किसका? ब्रह्मपुत्र का नाम लेते हैं। तो ये पॉइंट भी आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, आपको ध्यान में रखना है। चलिए, घाट प्रभा किस नदी की सहायक नदी मानी जाती है? कई बार पूछा गया है। ये आपकी जो घाट प्रभा है वो किस नदी की सहायक नदी मानी जाती है? तो घाट प्रभा कृष्णा नदी की सहायक नदी के रूप में जानी जाती है, मानी जाती है। ठीक है, चलिए, ब्रह्मपुत्र नदी किस हिमनद से निकलती है? आपकी जो ब्रह्मपुत्र नदी है वो किस हिमनद से निकलती है? तो चेमा युंगडुंग ये आपका हिमनद है जहां से आपकी ब्रह्मपुत्र नदी निकलती है। इसकी लंबाई के विषय में हम आपको बता चुके हैं, तकरीबन इसकी लंबाई 1880 है या आप सॉरी 2880 या 2900, ये दोनों ही आपको मिलते हैं। ये किसकी लंबाई है? ब्रह्मपुत्र नदी की। तो आप इसे ध्यान में रखिएगा। कोपली किसकी सहायक नदी है? ये आपकी जो कोपली है वो ब्रह्मपुत्र की ही सहायक नदी है। किसकी है? ब्रह्मपुत्र की ही सहायक नदी है। तो ये पॉइंट भी आपको एकदम दिमाग में सेट करना है, भूलना बिल्कुल नहीं है। मेघना निम्नलिखित में किन दो नदियों का सम्मिलित रूप है या सम्मिलित धारा है? तो मेघना गंगा और ब्रह्मपुत्र की सम्मिलित धारा है, क्योंकि इसी से आपका सुंदरवन डेल्टा बनता है। समझ गए भाई? ये दोनों की धाराएं जब आपस में मिलती हैं तो उसी का नाम हो जाता है मेघना, उसी का सम्मिलन है मेघना। तो ये पॉइंट भी आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल आपके समक्ष है, गंगा नदी की लंबाई कितनी है? तो गंगा की लंबाई थोड़ी देर पहले ही मैंने आपसे डिस्कस करी है, 25-25 ये गंगा नदी की लंबाई है। सिंधु नदी का उद्गम स्थल भी आपसे कई बार पूछा गया है। तो सिंधु नदी का उद्गम स्थल जो है वो आपका मानसरोवर झील माना जाता है। ठीक है, मानसरोवर आपको ध्यान में रखना है, भूलना नहीं है।
अगला सवाल आपके समक्ष है, गोदावरी नदी की लंबाई कितनी है? तो गोदावरी नदी की जो लंबाई है वो चौदह पैंसठ मानी जाती है, वन फोर सिक्स फाइव मानी जाती है। तो ये पॉइंट भी आपके दिमाग में सेट होना चाहिए, आप ये भी गलत नहीं कर सकते। चलिए, तो ये आपके 35 प्लस 35 यानी कि 70 सवाल हमने कंप्लीट किए हैं। 35 प्लस 35 ये आपके एग्जाम में बहुत बार पूछता है। ये आपका भाग दो था और कुल मिला के हमने नदियों से संबंधित 70 सवाल कर लिए हैं। एक पार्ट हमारा और है जिसमें हम लोग 35 सवाल और करेंगे और इस तरीके से हम लोग कितने सवाल करेंगे, टोटल मिला के 105 सवाल करेंगे। कहां से निकलती है? दामोदर नदी छोटा नागपुर के पठार से निकलती है। आप इसे दिमाग में रखोगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दामोदर को वेस्ट बंगाल का शोक कहा जाता है। ये पॉइंट आप बढ़िया से जानते हैं। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। तो भारत की किस नदी को जैविक मरुस्थल कहा जाता है? भारत की किस नदी को जैविक मरुस्थल कहा जाता है? तो भाई ध्यान रखेंगे आप, दामोदर नदी को ही। किसको? दामोदर नदी को ही आप क्या कहते हो? जैविक मरुस्थल कहकर पुकारते हैं या बुलाते हैं। ठीक है, अगला सवाल है, मथुरा किस नदी के किनारे दिखाई पड़ेगा? आपका जो मथुरा है वह आपको यमुना के किनारे दिखाई पड़ेगा। एक सवाल आपको बताना यह है कि भगवान श्री कृष्ण के बारे में बात करेंगे, मथुरा कान्हा जी की नगरी है। ठीक है, आपको बताना यह है भगवान श्री कृष्ण के पिता का नाम क्या था, उनके जो असली पिता थे उनका नाम आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है सभी को। चलिए अगला सवाल है, भारत में कौन सी नदी को खुला नाला कहा जाता है? इसकी गंदगी की वजह से आप इसे क्या कहते हो? खुला नाला कहते हो। तो यमुना के बारे में बातचीत करेंगे हम लोग। यमुना नदी को गंदगी का आधार मानते हुए खुला नाला कहा जाता है, याद रखिएगा, बिल्कुल ना भूलें। बेतवा नदी मिलती है। अगला सवाल है, बेतवा नदी मिलती है, तो बेतवा नदी किसमें मिलती है? यह आपकी यमुना से मिलती है। किससे? यमुना से मिलती है। इसको आप दिमाग में सेट रखिएगा, भूलिएगा नहीं। सूरत किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो आपका जो सूरत है वो ताप्ती नदी के किनारे बसा हुआ है। किसके? ताप्ती के किनारे बसा हुआ है। ये पॉइंट आपको याद रखने हैं, भूलना बिल्कुल नहीं है। कौन अपने मार्ग में परिवर्तन को लेकर विख्यात है? वह कौन सी नदी है जो अपने मार्ग में परिवर्तन को लेकर विख्यात है, कुख्यात है, मतलब ज्यादा चर्चित रहती है? तो नाम है कोसी, जो कि बिहार की प्रमुख नदी है, जो निकलती कहां से है? नेपाल से। एक सवाल बताना है आप सभी को, बड़ा इंपॉर्टेंट रहेगा, केटू की ऊंचाई कितनी है? कमेंट बॉक्स में आप लिखिएगा केटू गाडविन ऑस्टिन, इसकी ऊंचाई कितनी है, ये भी आपको लिखना है।
चलिए आगे बढ़ चलते हैं। तो भारत और नेपाल का संयुक्त नदी घाटी उद्यम क्या है? तो आपको ये ध्यान में रखना है, जहां पर भारत और नेपाल को जोड़ा जाए, कहानी कोसी की मान लीजिएगा आप लोग, ठीक है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। बिहार में बहने वाली नदियों में किसका उद्गम अमरकंटक से माना जाता है? तो बिहार में बहने वाली नदियों में आप सोन नदी का जो उद्गम है वो कहां से मानते हो? वो आप अमरकंटक से मानते हो। तो ये आपके लिए जरूरी पॉइंट है, आप इन्हें ध्यान भी रखें। अगला सवाल है, कावेरी नदी की जो लंबाई है वो लगभग कितनी है? कावेरी नदी की जो लंबाई है वो लगभग 800 किलोमीटर है। किलोमीटर अपने आप लिख लीजिएगा, लगभग 805 भी मिलता है कुछ स्थान पर आपको। नर्मदा के विषय में बातचीत करेंगे। नर्मदा नदी की लंबाई कितनी है? तो इसकी लंबाई तकरीबन 13-12 किलोमीटर है, यानी कि 1312 किलोमीटर नर्मदा की लगभग लंबाई है, जो आपको ध्यान में रखनी है, भूलना बिल्कुल नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगला सवाल है कि पंचगंगा किस नदी की सहायक नदी है? तो आपकी जो पंचगंगा है वो कृष्णा नदी की सहायक नदी के रूप में जानी जाती है, मानी जाती है, ठीक है। एक सवाल आपको बताना है, अगला यहाँ पे लिखा हुआ है, हसदेव किस नदी की सहायक नदी है? तो हसदेव आपसे हम पहले भी पूछ चुके हैं, ये किस नदी की है? ये महानदी की सहायक नदी के रूप में जानी जाती है, मानी जाती है, ठीक है। वह प्रसिद्ध नदी कौन सी है जो एक विभ्रंश घाटी या रिफ्ट वैली से होकर बहती है? तो फेमस नदी का जब भी नाम लिया जाएगा तो आप नर्मदा ही उत्तर दीजिएगा। क्या उत्तर देंगे आप? नर्मदा ही उत्तर देंगे, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको दिमाग में सेट करके रहना है। आइए, हिमालय काटकर और बहकर आने वाली कौन कौन सी नदियां हैं? तो हिमालय काटकर और बहकर आने वाली नदियां जो आपकी हैं वो ब्रह्मपुत्र, सतलज और सिंधु, ये नाम आपको पता होने चाहिए। अच्छा, आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि ब्रह्मपुत्र, सतलज और सिंधु में सबसे छोटी नदी कौन सी है, यह आपको कमेंट करके सभी को बताना है। नोयल किस नदी की सहायक नदी है? तो ये जो आपकी नदी है वो कावेरी की सहायक है, ये आपकी कावेरी नदी की सहायक नदी के रूप में जानी जाती है, ठीक है भाई, याद रखिएगा। अगला सवाल है कि मूसी किस नदी की सहायक नदी मानी जाती है? आपकी जो मूसी है वो कृष्णा नदी की सहायक नदी मानी जाती है। किसकी है? कृष्णा नदी की सहायक नदी के रूप में जानी जाती है, मानी जाती है। क्लियर? चलिए, गंगा नदी और सिंधु नदी तंत्र के बीच कौन सा क्षेत्र है जो जल पृथक जो जल क्षेत्र को पृथक करता है? गंगा नदी और सिंधु नदी तंत्र की बात कर रहा है, उत्तर हो जाएगा अंबाला। ये सवाल भी थोड़ा सा याद रखिएगा क्योंकि ये भी आपसे कई बार पूछा गया है। चलिए आगे बढ़ेंगे तो सियाचिन ग्लेशियर के पिघलने से बना पानी किस नदी का मुख्य स्रोत है? सियाचिन ग्लेशियर के पिघलने से बना पानी नुब्रा नदी है ना भाई, ये आपको ध्यान में रखना है, इसका मुख्य सोर्स है। ये बहुत बार पूछा भी गया है, इसको आप याद जरूर रखें। किस नदी के बेसिन को भारत के उत्तरी दस राज्यों में बांटा गया है? किस नदी के बेसिन को भारत के उत्तरी दस राज्यों में बांटा गया है? तो भाई ध्यान रखेंगे, कहानी है गंगा की। किसकी है? गंगा की है, ये आपको याद होना चाहिए। काबिनी किस नदी की सहायक नदी मानी जाती है? काबिनी कावेरी नदी की सहायक नदी मानी जाती है, जानी जाती है, याद रखें। सबरी किस नदी की सहायक नदी है? सबरी के विषय में बात करेंगे, ये किस नदी की सहायक नदी है? तो ये आपके गोदावरी नदी की सहायक नदी के रूप में जानी जाती है। किसकी? गोदावरी, है ना भाई। अच्छा, दूध गंगा किस नदी की सहायक नदी है? तो आपकी जो दूध गंगा है वो कृष्णा नदी की सहायक नदी के रूप में जानी जाती है, यह आपके लिए इंपॉर्टेंट है। आइए, सतलज किस नदी की सहायक नदी है? बताना है आपको कि सतलज आपकी किस नदी की सहायक नदी है। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये सिंधु नदी की सहायक नदी है, ये आपकी सिंधु नदी की सहायक नदी है, ये आपके लिए बहुत बढ़िया है, आप इसे ध्यान में रखें। रावी किस नदी की सहायक नदी है? रावी किस नदी की सहायक नदी है? तो रावी भी जो आपकी है वो सिंधु नदी की ही सहायक नदी के रूप में जानी जाती है, और ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, इस पॉइंट को भी आप भूल नहीं सकते हैं। चलिए, सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां कौन सी हैं? सुंदरवन डेल्टे का निर्माण करने वाली जो नदियां हैं वो गंगा और ब्रह्मपुत्र हैं। ठीक है भाई, गंगा और ब्रह्मपुत्र हैं। एक सवाल आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि गंगा की धारा को आप बांग्लादेश में किस नाम से जानते हैं और ब्रह्मपुत्र की धारा को आप बांग्लादेश में किस नाम से जानते हैं और दोनों के मिश्रित धारा को आप किस नाम से जानते हैं, यह आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। ठीक है, अगला सवाल है, नर्मदा नदी किस स्थान से उत्पन्न होती है? तो आपकी जो नर्मदा नदी है वो अमरकंटक, ठीक है भाई, अमरकंटक से संबंधित है, आपको ध्यान रखना है, बिल्कुल नहीं भूलना है। कौन सी दो नदियां अमरकंटक से निकलती हैं? वो कौन सी दो नदियां हैं जो अमरकंटक से उद्गमित होती हैं या निकलती हैं? तो ध्यान में रखिएगा, नर्मदा और सोन वो दो नदियां हैं, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए, जो कहां से? अमरकंटक से निकलती हैं। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। झेलम किस नदी की सहायक नदी मानी जाती है?
आपकी जो झेलम है उसे आप किस नदी की सहायक नदी मानते हैं? तो झेलम को आप सिंधु नदी की सहायक नदी के रूप में जानते हैं, मानते हैं। ठीक है भाई। अच्छा, श्रीनगर किस नदी के किनारे है? कमेंट करिएगा आप सभी लोग। श्रीनगर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? ठीक है, ये आपको कमेंट करके बताना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। डेल्टा ना बनाने वाली भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी मानी जाती है? तो डेल्टा ना बनाने वाली भारत की सबसे लंबी नदी आप नर्मदा को मानते हैं। किसको मानते हैं? ये आप नर्मदा को मानते हैं। ये आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, इंपॉर्टेंट है। किस नदी को गुजरात की जीवन रेखा कहा जाता है? किस नदी को गुजरात की जीवन रेखा कहा जाता है? तो नर्मदा नदी को ही गुजरात की जीवन रेखा कहा जाता है और मध्य प्रदेश की भी जीवन रेखा कहा जाता है। तो ये पॉइंट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसे बिल्कुल नहीं भूल सकते हैं। अगला सवाल है, नवाबों का शहर किस नदी के किनारे स्थित है? नवाबों का शहर मतलब लखनऊ, और लखनऊ आपको गोमती के किनारे दिखाई देता है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान में रखना है। लूनी नदी किस राज्य की प्रमुख नदी मानी जाती है? तो आपकी जो लूनी नदी है वो राजस्थान की प्रमुख नदी के रूप में जानी जाती है, मानी जाती है। आप ये सारे पॉइंट जो हैं वो ध्यान में रखेंगे। कोसी नदी कहाँ से निकलती है? आपकी जो कोसी नदी है वो नेपाल से संबंधित है। ठीक है भाई, नेपाल से निकलती है। तो ये सारे पॉइंट आपको जरूर दिमाग में रखने हैं। तो इस तरीके से ये आपका भाग तीन था जिसमें हमने पैंतीस सवाल किए हैं। भाग दो में भी हमने पैंतीस सवाल किए थे और भाग एक में भी हमने पैंतीस सवाल किए थे। टोटल हमने एक सौ पाँच सवाल कर लिए हैं। इससे ज्यादा आपके एग्जाम में पूछेगा नहीं नदियों से। ये आपका थर्ड पार्ट है जो आपके सामने चल रहा है। ये आपका सेकंड पार्ट था जिसका लिंक आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये आपका पहला पार्ट था जिसका लिंक भी आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप ये सारे पार्ट जरूर देख सकते हैं।